सबसे पहले मुझे आपको ये बताते हुए भेरदी खुशी हो रही है कि हमारे एक वीडियो जो कि बहाइंड दे ट्रीज मुवी का एक्स्प्लेनेशन था उसे खोदी इसी मुवी के डायरेक्टर विकरम जैकुमार ने देखा और मुझे परसनल इंस्टेग्राम पर कुछ मुझे ये लग रहा है कि हमारा चेनल वाके में ग्रो कर रहा है और मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपने ये मुवी नहीं देखी तो जरूर देखेगा और अगर आपको ये मुवी अच्छी लगती है तो इसे आई-मडीवी पर रेटिंग देना बिलकुल भ भूलिएगा आज मैं जिस मुवी का एक्स्प्रेशन करने वाला हूँ उसका नाम है 0.0 MHz जिसे यूस्यों डॉंग ने डायरेक्ट किया है दोस्तो वेसे तो आपको पता ही होगा कि कोरियन लोगों के नाम काफी स्ट्रेंज और कॉम्प्लिकेटेड होते हैं इसलिए मैंने इस वीडियो में उनके नाम को बदल कर कुछ सिंपल नाम में कनवर्ट कर दिया है तो अब ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे और चलेंगे सिधा वीडियो की तरफ मूवी की स्टार्टिंग में हमें गाउं को देखते हैं जहां पर एक रिच्वल चल रहा था और कुछ लोग मिलकर उस रिच्वल को पूरा कर रहे थे और तभी वहाँ पर पासी के एक घर का दर्वाजा अपने आप ही खुलता है जिससे की सभी लोग चोक जाते हैं और गा के अंदर चेक करने जाती है और बाकी लोग भी उसके पीछे-पीछे जाते हैं लेकिन जब वो घर के अंदर जाते हैं तो वो देखते हैं कि वो प्रीजट मरी हुई पड़ी है जिसकी आखे पूरी तरह से लाल है और उसके मुझ से खुन बह रहा है और यहीं से मुवी की शुरुआत होती है अब सीन कट होकर एक रेस्टोरेंट में आता है जहां पर एंडी नाम का एक लड़का उस रेस्टोरेंट में काम कर रही लड़की सोफी से मिलता है जिन्होंने अभी अभी एक क्लब जोईन किया था जिसका नाम था 0.0 MHz और ये एक पेरानॉर्मल इंवेस कर लिया 0.0 MHz कलब में सोफी और एंडी को मिलाकर कुल 5 मिम्मर्स थे जिनके नाम जेकी हैरी और माइक थे सभी लोग अपनी पेरानॉर्मल इंवेस्टिकेशन के लिए शेहर से कुछ दूर एक गाउं में जाने वाले थे जहां 4 साल पहले एक ओरत ने अपने घर में खुद से वहाँ पर भूत्या घटना घटने लगी जिससे की पूरा गाउं धिरे धिरे खाली हो गया कुछ महीनों बाद महां के लोकल तंत्रिक जिसे शमन कहा जाता है उसने भूत भगानने के लिए तंत्र क्रिया की लेकिन वो शमन ही मारी गई और उसका शरीर काफी बुरी हालत में मिला इस घटना के कुछ समय बाद एक स्टूडेंट ग्रूप उस गाउं में एक ट्रिप पर गया और उन में से एक लड़की ने महाँ पर किसी भूत को देखा जिसका उसने स्केज बनाया और वो स्केज काफी डिस्टरबिंग था लेकिन ये बात अभी तक कंफर्म नह जाने वाला था और तभी एंडी जो कि कलब का नया मेंबर था वो ये सवाल करता है कि 0.0 MHz का मतलब क्या है जिसका जवाब देखते हुए जैकी कहती है कि 0.0 MHz वो फ्रिक्वेंसी है जिसमें इंसानी दिमाग पेरानॉर्मल चीजों को महसूस करता है और सरल भाशा में कहा जाए तो ये भूतों को बुलाने वाले फ्रिक्वेंसी है फिर हम देखते हैं कि अगले दिन सभी कलब मेंबर्स उस होंटेड गाउं के लिए निकल जाते हैं और रास्ते में एक शौप पर रुकते हैं जहां से वे सभी खाने का सामान वगेरा लेते हैं बाहर सोफी को एक पूरती हुई दिखाई देती है लेकिन बाकि सभी लोग उस लड़की को नहीं देख पा रहे थे फिर कुछ देर के सफर के बाद सभी लोग उस गाउं में पहुच जाते हैं जहां पर वो पेदल जेंगल के रास्ते पहुचते हैं और सोफी को उस घर को देखकर कुछ अज जेंगल में पहुच जाती है जहां वो खुद को काफी बिमार और ठका हुआ मैसूस करती है और उसके सामने अचानक एक बूड़ी ओरत आ जाती है जिससे की वो डर जाती है और यह सीन यहीं पर कट हो जाता है हम देखते हैं कि खाली गाउं के उस होंटेड घर के बाहर सभ को जंगल में हुए डराओने हाथसे के बारे में बताती है लेकिन सभी उसका मजाक उडाते हैं क्योंकि वो भी इस क्लब में नहीं थी और सभी उसे आराम करने का कहते हैं शाम होते होते मोसम बिगड़ने लगता है और सभी बारिश होने से पहले अपने एक्विप्मेंट् अपने फासी लगाई थी और दूसरी गुडिया के पेट में वो जेकी के कटे हुए नाखुन डालते हैं और उस गुडिया को एक पानी से भरे बरतन में रखते हैं जिसमें की कच्चा मास भी था फिर वो जेकी को जमीन पर लेटा कर उसके चारों तरफ नमक से घेरा बना देते हैं ताकि कोई भी आत्मा उस घेरे के अंदर नहीं आए और जेकी के सिर पर ब्रेंड मेपिंग डिवाइस लगाते हैं ताकि वो उसके फ्रिक्वेंसी माप सकें फिर माइक कुछ स्पेल बोलता है ताकि वहां मोजुद आत्माओं को बुलाया जाए और यह सबी चीज से CCTV केमरा में रिकॉर्ड हो रही थी हैरी उस घर के बाहर अपने एक्वेपमेंट्स पर देखता है कि जेकी के ब्रेंड की फ्रिक्वेंसी कम हो रही है और तभी जेकी अजीब तरह से भिहेव करती है जिससे की सबी डर जाते हैं लेकिन हम देखते हैं कि जेकी बस नाटक कर रही थी और यह प्रोसेस एक बार फीर से शुरू की जाती है लेकिन काफी देर तक कुछ नहीं होता और सभी बाहर इंतजार करते-करते ठक जाते हैं माइक टॉयलेट करने चला जाता है और हेंड्री एंडी को सोफी के पास भेज देता है और वो खुद जेकी के पास चला जा उस कमरे की खिलकी पर अजीब सी परचाई आती है और सोफी कमूँ वही बूड़ी ओरत दबा दिती है जो उसे जेंगल में दिखाए दी थी वो सोफी के बिलकुल पीछे थी लेकिन एंडी उसे जरा भी नहीं देख पा रहा था माइक मॉनिटर पर दिखता है कि जेकी की ब्रेन फ्रिक्वेंसी काफी कम होती जा रही है और धीरे धीरे वो 0.0 मेगा हट्स पर आकर रूख जाती है जिसके बाद जेकी की आखे एक दम से खुलती है और वो अजीब तरह से चलकर बाहर आती है माइक को लगता है कि शायद ये एक बुरा सपना है और अंदर जाने पर जेकी की जगे बस हैरी सो रहा था और जो गुडिया वहाँ पर लटकाई गई थी उसका बस सर वहाँ पर लटका कर रहा था और बाकी शरीर गायब था फिर सभी मिलकर जेकी को ढूमते हैं और देखते हैं कि जेकी अजीब तरह से भीयव कर रही है जेकी फिर से नॉर्मल होकर सभी से खुद को बचाने को कहती है और अचानक से फिर वही अजीब बरताव करती है और जेकी कीचेन के अंदर बने चेमबर में अपने आप घुस् जिससे हेंंडरी और मायक उसे बाहर निकालने की कोशिक करते हैं तो देखते हैं कि कोई चीज उसे अंदर से खीच रही है और वो देखते हैं कि चेम्बर से खतर्ण आफ़ één को अंदर खीच कर ले जाती है इदर सोफी की टबेत काफी खराब थी वो ठीक से उठ भी नहीं पा लगता है और फर्ष को तोड़ने लगता है क्योंकि वही पर वो चेंबर था इधर चेंबर के अंदर जेकी भ्योंश पड़ी हुई थी और किसी के घने लंबे बाल उसे जगड़ते जा रहे थे हैरी और माइक एक पत्तर की मदद से कीचन के फर्ष को तोड़ देते हैं और ज वीचुल अभी तक जारी है और उसे खत्म करने का एक ही तरीका है डौल को जला देना सभी लोग माइक को वापस जाकर डौल को जलाने को कहते हैं क्योंकि मैक का ही यह पूरा प्लान था और ना चातते हुए भी माइक वापस जाता है लेकिन वह उस डॉल को बेना जलाए ही वापस आ जाता है और सबसे जूट कहता है कि वो उस डॉल को जला चुका है सभी वापस शेहर आते हैं और जेकी को हॉस्पिटल में एडमिट करवाते हैं क्योंकि उसे अभी तक होश नहीं आया था हैरी जेकी के साथ हॉस्पिटल में रुकता है और बाकी के लोग पासी के एक होटल में जाकर रुकते हैं क्योंकि रात ज्यादा हो चुकी थी और वो इतनी रात को अपने गर नहीं जा सकते थे होटल के अंदर एंडी सोफी से ये पूछता है कि उसने कार में उस घुडिया को जलाने वाली बात क्यों कही थी लेकिन वो उसे कुछ नहीं बताती और उसे सोने का केकर अपने रूम में चली जाती है हम देखते हैं कि माईक अपने रूम में गाम में हुए हाथसे की फुटेज चेक कर रहा था और जेकी के साथ हुई घटना पर उसे मज़ा आ रहा था फिर वो एक टीवी प्रोडीसर को कॉल करता है और उसे बताता है कि उसके पास एक गजब की फुटेज है और वो उस प्रोडीसर से उस फुटेज को बेचने की बात करता है एंडी अपने रूम में था और उसे एक डरावना सपना आता है जिसमें एक बच्चा उसका गला दबा रहाता और यह सीन यही पर कट हो जाता है अगली सुबह माइक होस्पिटल में जेकी को देखने जाता है जहां पर हेरी बेहोश जेकी के पास था और माइक वहाँ जाकर हेरी को केंटिन में जाकर कुछ खाने को कहता है क्योंकि कल रात से उसने कुछ भी नहीं खाया था हेरी के जाने के बाद माइक बेहोश पड़ी जेकी के पास जाता है और उसे किस करता है क्योंकि उसे जेकी अच्छी लगती थी और वो हैरी से जलता था कि तब ही अचानक जेकी की आखे खुल जाती है और वो अपने बालों में माइक को जकड लेती है जिससे कि वो बस तड़ता रहता है एंडी और सोफी होटल में ब्रिकवस्ट कर रहे थे कि तब ही उनके पास हैरी का कॉल आता है और वो उन्हें होस्पिटल में बुलाता है जहां पर वो देखते हैं कि जेकी पुरी तरह से ठीक हो चुकी है मानो जैसे उसे कुछ हुआ ही ना हो वो सभी लोग ये रात भी होटल में ही रुखते हैं जहां पर हैरी और जेकी एक ही रूम में ठेहरते हैं और हम देखते हैं कि जेकी पुजस्ट हो चकी थी और हैरी उसके साथ अकेले था माइक सुबर से गायब था और उसका फोन भी नहीं लग रहा था जिसके चलते सोफी रिसेप्शन से उसके कमरे की चा की थी और वो आत्मा अभी भी उसके अंदर ही है एंडी होटल के बाहर था और वो देखता है कि हेरी बहुती ड़रा हुआ था और वो अपनी कार से भाग कर कहीं पर जा रहा था है एरी काफी घबराया हुआ था और रात के अंधरे में उसके कार के सामने एक डरावनी जो एक छोटे से लड़के में बदल जाती है जो एंडी के सपने में आया था दरसल ये लड़का एंडी का छोटा भाई था जो एक हाथसे में मारा गया और जेकी इसका जिम्मेदार एंडी को बताती है जिससे की एंडी रिग्रेट होकर अपने आपको वही पर फासी लगा ल अगली सुबह उन्हें खबर मिलती है कि हैरी और माइक मारे गए हैं और उनके दोस्तों की लाशों को देखकर काफी दुखी होते हैं जेकी को लगता है कि उन दोनों को उसी ने मारा है और वो एंडी और सोफी को भी मार देगी लेकिन सोफी कहती है कि उन्हें फिर से उसी लेकिन आज उसे अपने शमन होने पर गर्व है। दरसल शमन वो लोग होते हैं जो भूतों को देख सकते हैं और तंतर मंतर करते हैं। इसलिए सोफी को गाउं जाते टाइम उस जुकान पर वो लड़की दिखी थी और गाउं के जंगल में वो और दिखाई दी थी। फिर सोफी जेकी के साथ वही रिच्वल करती है और एंडी को बाहर रुकने को कहती है। और तरफ अंदेरा हो जाता है जिसके बाद जेकी और खतरना खो जाती है। तौर्च की मदद से देखने पर सोफी ये देखती है कि जेकी अपनी गर्दन पूरी पीछे गुमा लेती है जो काफी डरा देने वाला नजारा था। सोफी जेकी को बचाने की कोशिश कर रही थी और एंडी तेज आवाजे सुनकर अंदर चला जाता है जहांपर जेकी उसे हल्यूसिनेट करती है कि सोफी उसके भाई को मार रही है लेकिन असल में ये जेकी करा रही थी। तबी अचानक से जेकी का मुझ काफी बड़ा खुलता है और उसके मुझ से वो बुरी आत्मा बाहर आती है जैसा कि उस लड़की के स्केच में बताया गया था। जेकरती जाती है कि तबी अचानक चेंबर से आग की लप्टे बाहर निकलती हुई दिखती है और वो बुरी आत्मा वहां से चली जाती है जिसके बाद एंडी भी सही सलामत बाहर आ जाता है और तीना उस होंटेड घर और उस गावं से निकल जाते हैं। अगले सीन में हम देखते हैं कि एंडी और सोफी एक रेस्टोरेंट में थे जहाँ पर एंडी अपने लेप्टॉप में उसे नौवेल का ड्राफ्ट दिखाता है और बाहर चला जाता है। जहां से उसे पता चलता है कि एंडी तो चेंबर में ही था और वही मारा गया था और जो उसके साथ रेस्टोरेंट में है वो एंडी नहीं है और तबी सोफी के कंधे पर एंडी अपना हाथ रखता है और मूवी यही पर खत्म हो जाती है। दोस्तों I know कि आपके मन में कई सारे सवाल चल रहे होंगे और मैं उन सभी सवालों को क्लियर करने की कोशिश करूँगा। यह कहानी एक पेरानॉर्मल इन्वेस्टिगेशन क्लब की है जिसका नाम 0.0 मेगा हट्स था जो की एक फ्रिक्वेंसी है जिस पर इंसान पेरानॉर लोगों को देखने की शक्तिय होती थी लेकिन सोफी को ये जरा भी पसंद नहीं था फिर 0.0 मेगा हट्स कलब एक गाउं के एक घर में इन्वेस्टिगेशन के लिए जाता है जहां पर उनकी फ्रेंड जेकी पोजस्ट हो जाती है और रिच्वल को खत्म करने के लिए उसमे यूजवी गुड़िया को जलाना था लेकिन माईक उसे नहीं जलाता क्योंकि वो जेकी और हेरी के रिलेशन से जलता था और जेकी अभी भी पोजस्ट थी वो माईक और हेरी को हल्यूसिनेट करके मार डालती है और एंडी को भी उसके छोटे भाई का विजन दिखा कर मानन की कोशिश करती है जो कि एक धुरगटना में मारा गया था सोफी को रियलाइज होता है कि उसके शमल होने का इस्तमाल करना चाहिए और वो रीचुल को खत्म करने के लिए वापस उस घर में जाते हैं जहां पर जेकी तो बच जाती है लेकिन एंडी नहीं बच पाता और उस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा क्योंकि और भी कई इंट्रेस्टिंग वीडियोस जल्दी ही आने वाले हैं